आज के सेरियल किलर्स डोकुमेंटरी के इसे एपिसोड में एक ऐसे सेरियल किलर्स के बारे में हम बताएंगे जिसको खोशने में एक सुपर पावर कंट्री के पुलीस को निस्प सदी से भी ज्यादा वक्त आगा दरासल ये सेरियल किलर्स के ना के नीचे बैठा था और आखरकर इसे जब निस्प सदी यानि 50 साल से भी ज्यादा वक्त गुजरने के बाद अदालत में पैस किया गया तो इस कंट्री की अदालतों ने ये बिना जांचे कि जिन लोगों को इस सीरियल किलर्स ने शिकार किया था इनके पीछे क्या मकासित या जरूम का मौटिफ इसे सजा सुना दी किसी कातिल या मुजरिम को हैं बस हमारी कंट्री की पुलीस ही ना कारा है मगर हालात और वाकियात अच्छे से अच्छे पुलीस को भी चक्मा दे जाते हैं इसकी एक बड़ी वज़ा ये होती है कि इनसानी समाज एक साथ दो जमानों में जीने की कोशिश करता है एक तरफ माशिरे के रिती रवाज औ ये फिटे हैं जो इन तमाम रिती रवाजों की बंदनों से आजाद होकर कहीं दूर निकल जाना चाहती हैं माशिरे की इस कश्मकस में कुछ सोच ऐसे होते हैं कि कहीं पीछे नहीं चूटती और कुछ ख्वाइशें ऐसी की समाज के इस जाहरी लिबादे को तोड़ने से प बास की आग इसका पीछा नहीं छोड़ती थी वो राह राह कर ऐसी मासूम और खुबसूरत लड़कियों को अपने शिकार के लिए चुनता था जिनके साथ जिनसी मरासिम रखने के खौब देखा करता था ये लड़कियां खुशी से इनके साथ जिनसी तालुकात के लिए राजी तो नहीं होती मगर फिर ये इनहें पहला फुस लाकर शेहर के बीड़ बाड़ वाली जगों से एक अलग तलग जगा तक ले जाने में काम्याब होता था और फिर ये शेटान अपनी शेटानी हवस जाहिर करता जो लड़की आसानी के साथ मान जाती इसे भी ये सीरि सिरियल किलर ने अपने हर शीकार को चोटे चोटे टुक्डू में बाचकर कुछ दफना दिया था और कुछ मुदलिंब नहीरू में बहा दिया था इस सीरियल किलर का नाम है रोबर्ट जिरніब्स की 1975 में इनको पहली मानतबा रोज मेरी नामी एक लड़की की कतल के जरम में निव जर्सी की एक अदालत ने इनहें लाइफ इंपरिजेन्मेंट की सजा सुनाई। 17 साला रोज मेरी 1969 में अचानक से लापता हो गई। और इनकी बाड़ी भी कभी नहीं मिली मगर फिर भी अदालत ने सेरियल किलर रोबर्ट जरेंस्की को सजा सुना दी। जब इनसे तब तिश की गई तो इनहों ने अपना बयान कई बार बदल दिया। कभी ये कहता था कि इससे दफना दिया है और कभी कहता था कि इसके साथ इसके छोटे चोटे टुकुडे करके एटलांटिक ओशियन में बहा दिया है। और 2006 में एए और हाईस में इसकूल की लड़की का गतल का जरब साबित किया गिया जो इस सीरिल खिलर किलर ने अंस तकरीब पंञी कि 텅रिल तकरीब की गाधे और इसके वार इससे 17 साल के उमर की लड़कियों के साथ रेव और मर्डर का एकरार किया इसने इंट्रोगेशन के दोरान ये भी कबूल किया कि ये इनकार करने वाली हर लड़की को रेप करने के बाद मार मार कर मौत के गाट उतार देता था 2008 में न्यू जर्सी के एक जेल में सीरियल किलर रोबर्ट जिरिंस की एक मुहलिक बेमारी का शिकार हुए और इसी साल इनकी जिर्मों की सजा सुनाने से पहले ही दोरान ट्राइल इनकी मौत वाका हुई और बग्याराज ये सीरियल किलर अपने साथ ही लेडूबा इनके इन दस केस पुलीज ने तकरीबन निस उफसदी से ज्यादा वक्त गुजरने के बाद सॉल्व किये दोस्तों वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना न भूलिएगा थेंक्यू